Hello students, कैसे हैं आप सब? I hope सब बढ़िया होगा, पढ़ाई एकदम बढ़िया चल रही होगी। तो आज हम Class 12th Ray Optics का नेक्स्ट पार्ट लेके आए हैं बेटा, और आज पूरा पूरा हम स्टडी करने वाले हैं बेटा प्रिज्म की। अभी तक हमने रियल डेप्थ, एपरेंट डेप्थ की स्टडी करी, ग्लास स्लैब की स्टडी करी, बेटा आज हम प्रिज्म की स्टडी करेंगे। ठीक है, प्रिज्म आप सबने देखा होगा अपने अपने स्कूल्स में, है ना, प्रिज्म जरूर देखा होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं बेटा प्रिज्म होता क्या है। प्रिज्म क्या होता है बेटा? प्रिज्म एक सॉलिड ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। प्रिज्म एक सॉलिड ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। मीडियम भी कैसा? Refracting medium. Prism एक solid transparent and refracting medium होता है, रिफ्रैक्टिंग मीडियम होता है। प्रिज्म होता है एक solid transparent and refracting medium. देखो प्रिज्म आपने देखा होगा, पहले डायग्राम बनाता हूं मैं, फिर डेफिनेशन बताऊंगा इसकी अच्छे से। देखो ऐसा कुछ था, ऐसी कुछ कहानी थी जो स्कूल में आपने देखी थी, उस कहानी को एक बार फिर से दिखाते हैं। ये आपने फिजिकली देखा होगा बेटा स्कूल में प्रिज्म, याद आया कुछ? ग्लास का बना हुआ एक प्रिज्म, सॉलिड सॉलिड था, लिक्विड गैस तो था नहीं, सॉलिड था, ट्रांसपेरेंट था, है ना, ट्रांसपेरेंट था, ट्रांसपेरेंट मीडियम था, रिफ्रैक्टिंग मीडियम था, लाइट रे इससे जा रही थी तो रिफ्रैक्ट हो रही थी। 10th class में वो न्यूटन थ्योरी भी पढ़ी होगी, व्हाइट लाइट जाएगी, 7 कलर्स विबग्योर में डेविएट हो जाती थी, है ना, डेविएशन वगैरह भी पढ़ेंगे। तो प्रिज्म एक सॉलिड मटेरियल होता है, ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है और रिफ्रैक्टिंग मीडियम होता है। यानी लाइट रे अब बाहर एयर है, ये ग्लास का बना हुआ है, एयर से ग्लास में जाएगी, रिफ्रैक्शन होगा ना, तो रिफ्रैक्टिंग मीडियम है, सॉलिड है। डेफिनेशन समझ आई। देखो बेटा इसके अंदर एक ये वाला सरफेस अगर मैं बात करूं, देखो इसको 2D में ऐसे बनाते हैं ना, एक ये वाला सरफेस और एक ये वाला, यानी एक इधर वाली और एक इसके जस्ट पीछे वाली, इन दोनों जो साइड्स हैं हमारी, ये दोनों जो फेसेस हैं, इसको बोलते हैं, इसके अंदर दो होते हैं, दो प्लेन रेक्टेंगुलर फेसेस, दो तो प्लेन रेक्टेंगुलर फेसेस होते हैं, एक ये वाला बेटा और एक ये वाला, है ना, और एक नीचे रेक्टेंगुलर बेस होता है। देखो ये वाला, ये जो है that is rectangular base. तीन रेक्टेंगुलर फेसेस होते हैं ना इसके, एक दो, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, तीन रेक्टेंगुलर फेसेस होते हैं, दो ऐसे होते हैं और एक नीचे बेस होता है। तो दो प्लेन रेक्टेंगुलर फेस बोलते हैं और एक नीचे बेस होता है। होते तीनों रेक्टेंगुलर हैं भाई, ऐसे रखोगे घुमा के तो ये बेस हो जाएगा, ये दोनों फेस हो जाएंगे, इधर से घुमा के रखोगे तो ये दोनों फेस हो जाएंगे, ये बेस हो जाएगा। कुल मिला के तीन, दो ये और एक ये, थ्री जो हैं, तीन तो इसमें रेक्टेंगुलर फेस होते हैं और एक ये दिख रहा है आपको आगे वाला हिस्सा और एक ये सबसे पीछे वाला हिस्सा, दो इसमें ट्रायंगुलर फेस होते हैं। क्या होते हैं बेटा? दो इसमें ट्रायंगुलर फेस होते हैं। देखा होगा ना स्कूल में प्रिज्म, दो ऐसे फेस रेक्टेंगल वाले ऊपर के, एक नीचे उसका बेस, तो तीन तो रेक्टेंगुलर फेस हो गए और एक आगे का और पीछे का दो ट्रायंगुलर फेस हो गए। तो दो तो ट्रायंगुलर फेस होते हैं, आगे वाला और पीछे वाला। तीन रेक्टेंगुलर फेस होते हैं, उसमें दो ऊपर का फेस और एक नीचे का बेस हो जाता है। अब नीचे ऐसे रखा हुआ है तो ये बेस हो गया, ये दोनों फेस हो गए। तो तीन तो रेक्टेंगुलर फेस होते हैं, दो ट्रायंगुलर फेस होते हैं। पूरा का पूरा सॉलिड होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, ग्लास का बना हुआ होता है प्रिज्म। ठीक है बेटा, ये तो था प्रिज्म के बारे में। ये सब चीजें आप पहले से ही बहुत अच्छे से जानते हैं, इसमें कुछ खास चीज थी नहीं बताने को, है ना। चलो अब एक खास चीज इसमें बताने को ये है, देखो मैं बताता हूं। जैसे सपोज ये हमारा प्रिज्म है, ऐसी कुछ कहानी आपने 10th में भी देखी होगी, यहां से वाइट लाइट आई या कोई भी लाइट आई, भाई रेयर से डेंसर बेंड हुई, डेंसर से रेयर फिर नॉर्मल के वे गई, ऐसी कुछ कहानी थी प्रिज्म की, है ना। तो देखो एक ये वाले फेस से लाइट एंटर कर रही है और ये वाले फेस से एग्जिट कर रही है, इन दोनों फेस के बीच में जो एंगल बन रहा है that is angle A, जिसको एंगल ए मैंने लिखा है, ये होता है एंगल ऑफ प्रिज्म। क्या होता है बेटा? Angle of prism. बात को ध्यान से समझना, एक तो वो फेस जिससे लाइट ने एंट्री ली, एक वो फेस जिससे लाइट निकली है, उन दोनों फेस के बीच में जो एंगल बनता है वो होता है एंगल ऑफ प्रिज्म। अब कहानी ये भी हो सकती है, देखो ध्यान से देखना, क्या पता इस वाले फेस से आए और रिफ्लेक्ट होके इस वाले फेस से निकले, तो बेटा एंगल ऑफ प्रिज्म ये होगा। ठीक है, एक फेस जिससे एंट्री ली, एक फेस जिससे एग्जिट लिया लाइट ने, उन दोनों फेस के बीच में जो एंगल बन रहा होगा, ठीक है, वो होगा एंगल ऑफ प्रिज्म। ऐसा भी हो सकता है, देखो यहां बनाता हूं, ये एक प्रिज्म, यहां से लाइट आई और ये यहां से निकल गई, ऐसा कुछ हुआ, तो ये वाला फेस से एंट्री ली, ये वाले फेस से एग्जिट लिया, तो यहां ये जो एंगल बना that is angle of prism.
है ना। तो तीन एंगल होते हैं ना प्रिज्म में, तो तीनों एंगल ऑफ प्रिज्म हो सकते हैं, लेकिन डिपेंड करेगा कहां से एंट्री कहां से एग्जिट। वो दो फेस जो रिफ्लेक्शन में यूज हुए हैं, वो दो फेस जो भाई इस फेस से तो कुछ काम ही नहीं हुआ, यहां से आई यहां से गई, इन दो फेस का ही तो यूज हुआ। वो दो फेस जो रिफ्लेक्शन में यूज हुए हैं उनके बीच जो एंगल बन रहा है वो एंगल ऑफ प्रिज्म होता है। ठीक है, इतनी बात समझ आई। ये एंगल ऑफ प्रिज्म हो गया। ऐसा प्रिज्म कुछ हमें देखने को मिलता है 2D में, बुक्स में, कॉपीज में हम ऐसा डायग्राम बनाते हैं, है ना। 3D में ऐसा होता है, सॉलिड होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, रिफ्लेक्टिंग मीडियम है, लाइट रिफ्लेक्शन होगी इसमें, रिफ्लेक्शन प्रोसेस चलेगा, वो पढ़ेंगे अभी आगे देखेंगे। ठीक है, कहानी थी एंगल ऑफ प्रिज्म, आपको समझ आ गया होगा। एंगल ऑफ प्रिज्म जो दो सरफेस यूज हुए हैं लाइट एंट्री और एग्जिट वाले, उन दो सरफेस के बीच में जो एंगल बनता है that is angle of prism. ठीक है बेटा, चलो आगे चलते हैं। ये तो बेसिक सी बात थी, प्रिज्म क्या होता है, कैसा होता है, क्या क्या फेसेस होते हैं उसमें। दो ट्रायंगुलर फेस थे और तीन रेक्टेंगुलर फेस थे, जिसमें दो ऊपर जो फेस थे रेक्टेंगुलर वो हम यूज कर रहे थे, तो उन दोनों के बीच एंगल ऑफ प्रिज्म था, नीचे एक रेक्टेंगुलर बेस था। ठीक है, अब बात करें अगर, जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में ग्लास स्लैब पढ़ी थी, है ना, यहां से लाइट आई, है ना, और इस वाले फेस, भाई दो सरफेस यूज हुए थे, देखो एक ये वाला जो हमने सरफेस ए माना था, फिर एक सरफेस बी, ये वाला जो सरफेस हमने बी माना था, है ना। स्लैब में कुछ ऐसी कहानी थी। अब अगर मैं बोलूं कोई लाइट रे यहां से आई और इस वाले फेस से निकली, यानी ये वाला सरफेस यूज हुआ और ये वाला सरफेस यूज हुआ, तो अब इतना पार्ट देखो जरा, ये क्या बन रहा है, ये भी तो एक प्रिज्म बन रहा है। देखो बात समझ आई, प्रैक्टिकली सोचो इस चीज को। ये ग्लास स्लैब है, इस वाले सरफेस से लाइट ने एंट्री ली, इस वाले सरफेस से एग्जिट लिया, तो ये ग्लास स्लैब थी। लेकिन अगर कोई कॉर्नर हम यूज करें इस ग्लास स्लैब का, इस वाली फेस से आई और इस वाले फेस से निकल गई, ये वाला कॉर्नर हमने यूज किया, तो ये एक प्रिज्म की तरह बिहेव कर रहा है। ग्लास स्लैब के कॉर्नर्स जो होते हैं वो प्रिज्म की तरह बिहेव करते हैं। जैसे यहां से लाइट रे आई, ऐसे आई, ऐसे निकल गई, तो ये एक प्रिज्म बन गया, इसने प्रिज्म की तरह बिहेव किया। और ये दो फेस यूज हुए हैं ना, तो ये बना एंगल ऑफ प्रिज्म है। ठीक है, तो स्लैब भी प्रिज्म की तरह बिहेव करती है अगर उसका कोई कॉर्नर यूज किया जाए, और अगर आमने सामने वाला सरफेस यूज कर रहे हैं तो वो ग्लास स्लैब है, उसकी स्टडी हमने कर ली। ठीक है, तो angle of prism I hope आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। जो दो सरफेसेस हमने यूज करे हैं उन दोनों के बीच का एंगल एंगल ऑफ प्रिज्म होता है।
चलो अब करते हैं प्रिज्म की स्टडी, क्या क्या इसमें होगा, क्या डेविएशन एंगल होता है, कैसे डेविएशन होता है, क्या होता है, सब चीजें देखेंगे। देखो प्रिज्म बनाते हैं एक, ये है हमारा सपोज प्रिज्म, बड़ा सा डायग्राम बना रहा हूं क्योंकि इसमें ट्रायंगल्स वगैरह क्वाड्रिलेटरल्स कुछ यूज करेंगे हम, प्रॉपर्टीज। देखो बेटा ये एक प्रिज्म है, यहां से सपोज एक लाइट आई जिसको हम बोलते हैं इंसिडेंट रे, ठीक है बेटा, इंसिडेंट रे आई। इंसिडेंट रे आई, हमने क्या किया, अब बाहर क्या है, बाहर सर एयर है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 होता है, अंदर ग्लास है या कोई भी मीडियम हो सकता है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमने ले लिया μ2, बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स μ1, air है वो तो 1 होगा, अंदर का कुछ भी हो सकता है, ठीक है। रेयर से डेंसर, रेयर से डेंसर जा रहा है, क्या करेंगे सबसे पहले बेटा, नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। इस इंसिडेंट पॉइंट पर एक नॉर्मल ड्रॉ कर लिया, that is N1। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक प्रिज्म बनाया है, इन दो फेसेस को यूज कर रहे हैं, तो ये वाला होगा हमारा एंगल ऑफ प्रिज्म ए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अभी समझाया एंगल ऑफ प्रिज्म क्या होता है, ये फेस और ये फेस यूज कर रहे हैं, that is angle of prism. यहां से इंसिडेंट रे आई, नॉर्मल ड्रॉ किया because medium change हो रहा है, रेयर से डेंसर में जा रही है, तो अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर, ये इसका ओरिजिनल पाथ ड्रॉ किया है मैंने भाई, अगर ये प्रिज्म ना होता तो ये लाइट रे ऐसे जा रही थी सीधी, है ना, तो अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी। प्रॉपर्टी है ना, रेयर से डेंसर लाइट रे जब भी जाएगी तो नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी, क्योंकि उसकी स्पीड कम हो जाती है डेंसर मीडियम में, कम हो गई तो ये अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई, ठीक है। अब कहानी आती है यहां आके फिर मीडियम चेंज हो रहा है, इस पॉइंट पर आके फिर से मीडियम चेंज हो रहा है। अभी तक ये डेंसर में ट्रेवल कर रही थी, अब बाहर आ गया है रेयर मीडियम, क्योंकि बाहर तो फिर से एयर है। अब यहां क्या करेंगे, यहां फिर से ड्रॉ करेंगे, क्या ड्रॉ करेंगे, नॉर्मल, नॉर्मल नंबर 2, इसको नाम दे दो N2, normal perpendicular to the surface, normal draw किया। अब क्या होगा, अब इसका ओरिजिनल पाथ कुछ ऐसा था, लेकिन डेंसर से रेयर, याद करो डेंसर से रेयर, अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर नॉर्मल से दूर भागेगी, नॉर्मल से अवे जाएगी, अवे टू the normal, और इसको हम बोलते हैं emergent ray. That ray is known as emergent ray and that angle is known as emergent angle, that angle is known as incidence angle. भाई इंसिडेंट रे नॉर्मल से जो एंगल बनाती है वो इंसिडेंस एंगल होता है, रिफ्रैक्टेड रे नॉर्मल से जो एंगल बनाती है वो रिफ्रैक्टेड एंगल होता है, इसको नाम दे दो R1।
इसको नाम दे दो R2 या I2 भी दे सकते हो, नाम वाम आप अपने हिसाब से XYZ कुछ भी दे सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये R1 हो गया, ये R2 हो गया, और ये हमारा एमरजेंट एंगल हो गया जिससे एमरजेंट रे बाहर निकली है नॉर्मल से। इतनी कहानी में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये था ओरिजिनल पाथ, बेंड हुई, फिर बाहर निकली, नॉर्मल से अवे गई और ज्यादा बेंड हो गई। तो अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर कितनी डेविएट हुई है भाई, ये इसका ओरिजिनल पाथ था, ये जो मैंने डॉटेड लाइन से बनाया है, और ये अब इसका फाइनल पाथ एमरजेंट रे का निकल के आया है। अगर मैं इसको फर्दर पीछे ड्रॉ करूं ऐसे डॉटेड लाइन से, तो ये जो एंगल बन रहा है that angle is known as deviation angle. ये जो डेल है यही है डेविएशन एंगल। डेविएशन एंगल देखो नाम से ही समझ में आ रहा है, डेविएशन, डेविएट हो गया। कितना डेविएट हो गया? अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर कितने एंगल से वो डेविएट हो गई। मेरा हाथ देखो बेटा, ये ओरिजिनल पाथ था, अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर कितने कितने एंगल से वो झुक गई है, डेविएट हो गई है, अपने ओरिजिनल पाथ से कितना इधर उधर हो गई है। That angle is known as, ये जो एंगल बना कितना बना, डेविएशन एंगल डेल। इसी को बोलते हैं बेटा डेविएशन एंगल। कोई दिक्कत इस डायग्राम में? कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। ये incident ray I, rare to denser, normal की तरफ बेंड हुई, डेंसर टू रेयर नॉर्मल से अवे चली गई। ये इसका ओरिजिनल पाथ था, ये फाइनल एमरजेंट रे है। तो ये इन दोनों के बीच में जो एंगल बना that is deviation angle, यानी अपना ओरिजिनल पाथ छोड़कर कितना डेविएट हुई है। इतनी कहानी समझ आई बेटा? चलो आगे देखते हैं। अब डेविएशन एंगल हमें निकालना है, क्या होगा? डेविएशन एंगल का फॉर्मूला हम ड्राइव करेंगे। डेविएशन एंगल समझ आया? चलो बहुत बढ़िया। देखो अब ध्यान से देखो जरा, इनको मैं कुछ नाम देने जा रहा हूं क्योंकि इनके ट्राइंगल्स और ये क्वाड्रिलेटरल्स हम यूज करेंगे कुछ 9th class की प्रॉपर्टीज। तो पहले मैं इनको नाम देता हूं, that is P, इसको नाम दे देते हैं Q, इसको नाम दे देते हैं R, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं S। ठीक है बेटा, चलो अब देखो ध्यान से, ये पूरा एंगल कितना है I, और ये पूरा एंगल कितना होगा, ये पूरा एंगल भी I होगा। लेकिन अगर मैं बात करूं सिर्फ इतने एंगल की कि ये एंगल कितना होगा, ये वाला, भाई ये पूरा आई एंगल, ये पूरा आई एंगल वर्टिकली अपोजिट, ये एंगल इस एंगल के इक्वल, लेकिन मुझे ऊपर वाला एंगल चाहिए, ये सिर्फ, ये पूरा आई है, ये R1 है, तो ऊपर वाला क्या हुआ बेटा, I minus R1। कोई दिक्कत? बिल्कुल सिंपल सी बात बताई है मैंने। ये पूरा एंगल I है, ये पूरा एंगल I है, मुझे सिर्फ ये एंगल चाहिए छोटे वाला, नीचे वाला R1 है, ये पूरा I है तो ऊपर वाला कितना हो गया I minus R1।
सेम कहानी यहां देखो, ये पूरा एंगल क्या है E, तो ये पूरा एंगल कितना होगा E, लेकिन मुझे ऊपर वाला चाहिए, नीचे वाला R2 है तो ऊपर वाला हो जाएगा E minus R2। इस चीज में मेरे ख्याल से किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, ये E तो ये पूरा E, ये नीचे वाला पहले से R2 है तो ऊपर वाला E minus R2 हो गया, ये I, ये पूरा I, नीचे वाला पहले से R1 है तो ये ऊपर छोटा वाला I minus R1 हो गया। ठीक है बेटा, चलो कोई दिक्कत। इस पॉइंट को भी नाम दे देते हैं कुछ, इस पॉइंट को नाम दे दो PQRS, इसको दे दो T, T नाम दे दिया। अब ध्यान से देखना जरा, ये TPR, इस ट्रायंगल को यहां बना रहा हूं, कुछ ऐसा है ये, ऐसा कुछ है ना, T, ये T point है, ये P point है, ये R point है। ये TPR को मैं यहां बना रहा हूं और ये है हमारा डेल, ये है हमारा I minus R1 और ये है हमारा E minus R2। ये इतनी कहानी मैंने यहां बनाई है जिससे आपको अच्छे से समझ आ जाए। अब देखो जरा, ये एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल है डेल, और exterior angle is always equals to the sum of opposite two interior angles. Exterior angle of any triangle is always equals to the sum of opposite two interior angles. Ninth class की बिल्कुल आसान सी प्रॉपर्टी हमने इसमें लगा दी। तो डेल हमारे पास आ गया I minus R1 plus E minus R2। ठीक है बेटा, बहुत आसान सी प्रॉपर्टी मैंने यहां पे लगाई है, इसको यहां ड्रॉ किया है, आराम से देख लो बिल्कुल अच्छे से। एक्सटीरियर एंगल इक्वल होगा ट्रायंगल के जो सामने वाले दो एंगल्स हैं उस एंगल के सामने वाले उनके सम के। Exterior angle is always equals to the sum of opposite two interior angles. यहां से हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। ठीक है, अब मैं बोलूं आई और ई को एक साथ लिख लो, R1 R2 को एक साथ लिख लो, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। I plus E minus common लिया R1 plus R2, ऐसे और ऐसे ये दोनों एक ही बातें हैं। आई और ई एक साथ लिख लिए प्लस में R1 R2 एक साथ लिख लिए प्लस में, बीच में माइनस लगा दिया, इसको सॉल्व करोगे यही आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है बेटा, अब बात देखो क्या आती है। अब मैं इस ट्राइंगल को बनाता हूं नीचे, जरा देखना, ये अभी ऊपर वाला ट्राइंगल मैंने यहां बनाया था, अब ये नीचे वाला ट्राइंगल बना रहा हूं। देखो इसमें ये वाला एंगल है R2, ये वाला एंगल है R1, और ये तीसरा एंगल है, इसको आप मान लो थोड़ी देर के लिए x, यानी इस वाले एंगल को मान लिया थोड़ी देर के लिए x, इसकी वैल्यू भी निकालेंगे।
देखो बेटा ट्राइंगल है, ये बन रहा है हमारा PRS, PRS वाला ट्राइंगल मैंने नीचे बनाया है और इस एंगल को थोड़ी देर के लिए x मान लिया है, एस एंगल जो है, ठीक है। ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम क्या होता है बेटा? ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम 90 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है सर। तो x plus R1 plus R2 is equals to 180 degree. Triangle के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तो इस ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम भी 180 डिग्री होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। यहां से अगर मैं x की वैल्यू निकालूं तो कितनी आ जाएगी, 180 माइनस R1 plus R2। X की वैल्यू हमारे पास आ गई इस वाले एंगल की 180 माइनस R1 plus R2। कोई दिक्कत इस चीज में? चलो अब इतनी कहानी में कोई दिक्कत नहीं है। यहां से x की वैल्यू आ गई, ये हमारे पास डेल का फॉर्मूला अभी तक बन रहा है, प्रूफ नहीं हुआ है अभी। प्रूफ तो हमें I, E और A की टर्म में चाहिए, एंगल ऑफ प्रिज्म की टर्म में आता है डेविएशन एंगल, अभी तक A का जिक्र कहीं नहीं हुआ है। यहां तक बेटा कोई दिक्कत? चलो अब देखना, अब मैं ये क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है आपको QPSR, ये वाला क्वाड्रिलेटरल, इस क्वाड्रिलेटरल को बना रहा हूं, यहां ध्यान से देखना, यहां बना देता हूं, ऐसा कुछ बन रहा है। ये है हमारा QSPR, है ना बेटा, PQRS। ध्यान से देखो PQRS, इस पूरे क्वाड्रिलेटरल को मैं यहां बना रहा हूं, जिसमें ये एंगल है हमारा A और ये एंगल है हमारा X, है ना, और X की वैल्यू हमें पता है 180 माइनस R1 plus R2, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब मैं बोलूं आपसे एंगल P और एंगल R कितने होंगे, ध्यान से देखना बेटा। ये हमने क्या बनाई थी, ये हमने सर नॉर्मल बनाई थी, और नॉर्मल क्या होता है, परपेंडिकुलर टू the surface, यानी एंगल कितना है, ये एंगल तो सर 90 डिग्री है, नॉर्मल है ये, ठीक है। ये नॉर्मल टू, हमने नॉर्मल टू जो बनाई थी, ये भी क्या होगी, perpendicular to the surface, sir ये भी 90 डिग्री है। वेरी गुड, मजा आ गया। इतनी बात समझ आई? ये 90, ये 90, ये दोनों एंगल हो गए 90 के। अब क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल का सम 360 होता है। बच्चों वाली प्रॉपर्टी लगवा रहा हूं हर जगह, 9th 8th class वाली। क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल का सम 180 डिग्री हो सकता है, तो यहां से हम लिख सकते हैं A plus 90 plus 90 plus x is equals to 360 degree. कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। X की ये वाली वैल्यू उठा के यहां डाल दो x की जगह, x की वैल्यू तो हमें पता है 180 माइनस R1 plus R2, कोई दिक्कत? X की वैल्यू, ये वाली वैल्यू 180 माइनस R1 plus R2 x की जगह रख देते हैं, ठीक है। तो ये लाइन में मिटा रहा हूं, इसे समझाने के लिए थी कि x की वैल्यू हम यहाँ x की जगह पुट करेंगे, तो ये आ गया a plus 90 plus 90 plus 180 minus R1 plus R2 is equals to 360 degree. यहां तक कोई दिक्कत? बिल्कुल आसान, ठीक है। देखो 90 प्लस 90 प्लस 180 कितना हुआ 360, और 360 360 कैंसिल आउट, ये सब कट गया, ये कर लेना इस चीज को। 90 प्लस 90 180 180 180 360 360 360, एक LHS है एक RHS की तरफ है, कैंसिल आउट कट गए। क्या बचा हमारे पास? सिर्फ a minus R1 plus R2 बराबर 0। उधर का तो 360 कट गया था, तो यहां से a किसके इक्वल आ गया? A आ गया बेटा R1 plus R2 के इक्वल। कोई दिक्कत? यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैंने क्वाड्रिलेटरल पूरा आराम से बेटा उठा के यहां बना दिया था अच्छे से आपको समझाने के लिए। अब देखो R1 plus R2 किसके इक्वल है? R1 plus R2 A के इक्वल है, तो यहां हम R1 plus R2 की जगह क्या पुट कर दें बेटा? I plus E minus A। ये हो गया हमारा डेविएशन एंगल का प्रूफ, डेरिवेशन, जादू जादू हो गया। <laughs> Deviation angle is always equals to the sum of I plus E, incidence angle plus emergent angle minus angle of prism। ये हमने प्रूफ कर दिया क्योंकि R1 plus R2 की वैल्यू क्या आई, हमने A proof कर दी, तो इसकी जगह हमने रख दिया बेटा A। I hope कि पूरी कहानी आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। फटाफट से इसको नोट कर लो, नोट्स बनाते रहा करो, ये बहुत अच्छी चीज है, बहुत काम आने वाली है। फटाफट नोट कर लो बेटा। चलो बेटा, अब हमारे पास फॉर्मूला आ चुका है। अब हम एक एग्जाम्पल लेंगे, एक एग्जाम्पल लेते हैं डेविएशन पर। डेविएशन का फॉर्मूला हमने प्रूफ कर दिया है, कितना? I plus E minus A। यहाँ पर I क्या है बेटा? एंगल ऑफ इंसिडेंस, E क्या है? एमरजेंट एंगल, और A क्या है? Angle of prism. एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल आपको बता देता हूं कैसे कैसे क्वेश्चन इस पे आ सकते हैं। जैसे सपोज कोई प्रिज्म है, एंगल ऑफ प्रिज्म उसका दिया हुआ होगा 60 डिग्री। एग्जाम्पल है, वैल्यू कुछ भी हो सकती है बेटा, 60 हो 45 हो, है ना। इक्विलेटरल प्रिज्म में 60 डिग्री एंगल ऑफ प्रिज्म की वैल्यू है, ज्यादातर 60 मिलती है, इसलिए एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है। ये आई कोई लाइट रे हमारी, इंसिडेंट लाइट रे, नॉर्मल से सपोज उसका एंगल दिया हुआ है एंगल आई कितना दें, 60 डिग्री दिया हुआ है सपोज, ठीक है। और ये कहानी चलेगी, यहाँ से बेंड होगी, यहाँ से अभी जाएगी, ये नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, ये एमरजेंट होगा, ये हमारा R1 होगा, ये R2 होगा। कुछ नहीं दिया क्वेश्चन में, एक तो A दिया हुआ है, एक I दिया हुआ है, एक बाहर एयर है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1, एक अंदर ग्लास है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स μ2 दिया हुआ होगा बेटा कुछ भी, कुछ भी ले लो, जैसे 3/2 है ना। अब देखो डेविएशन एंगल निकालने के लिए क्या चाहिए, आई चाहिए, ई चाहिए, ए चाहिए, ठीक है। आई, ई और ए, ये तीन चीजें चाहिए। आई क्वेश्चन में दिया हुआ होगा, एग्जाम्पल ले रहे हैं, कोई भी वैल्यू गिवन होगी वो अलग चीज है। ए आपको दिया हुआ है इस एग्जाम्पल में, लेकिन ई तो है ही नहीं, ई तो सर दिया ही नहीं है, तो फिर हम डेल कहां से निकालें, पूछा तो डेविएशन एंगल है। देखो कुछ नहीं करना है ऐसे क्वेश्चंस में, आपको क्या करना है, इस पॉइंट पर स्नेल्स लॉ लगा दो। इसको मान लो पॉइंट P, इसको मान लो point Q। At point P, P point पर आप स्नेल्स लॉ लगा दो, साइन आई, आई की value 60 degree upon sine R1 is equals to, जिसमें जा रहे हैं 3/2 अपॉन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिससे जा रहे हैं 1। यहां से आपकी R1 की कुछ वैल्यू आ जाएगी, आप इजीली इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट कर सकते हो, साइन इनवर्स करके R1 की वैल्यू आ जाएगी। फिर उसके बाद आपने A का एक फॉर्मूला प्रूफ किया था, A is equals to R1 plus R2, A आपको दिया हुआ है, R1 आपका यहां से आ जाएगा, यहां से आप R2 भी निकाल लोगे। तरीका बता रहा हूं, खुद करना है आपको ये क्वेश्चन होमवर्क में, ठीक है। यहां से R1 आ जाएगा, यहां से R2 आ जाएगा। अब आपके पास R2 आ गया है तो यहां फिर से आप Q point पर, एट पॉइंट Q फिर से स्नेल्स लॉ लगा देंगे, sine R2 by sine E is equals to mu 2 by जिसमें जा रहे हैं अपॉन जिससे जा रहे हैं mu 1 by mu 2, mu 1 हो जाएगा 1, म्यू 2 हो जाएगा 3/2। R2 की वैल्यू यहां से निकाल लोगे, यहां से आएगा आपका एमरजेंट एंगल। समझ आ रही है बेटा बात? देखो ध्यान से देखो, आई हमें दिया हुआ था, ए हमें दिया हुआ था, डेविएशन पूछा था, डेविएशन के लिए हमें ई भी चाहिए, ई दिया हुआ नहीं था, हमने यहां स्नेल्स रूल लगाया, उससे R1 निकाल लिया, ठीक है। ए हमारा R1 plus R2 आया था, ए हमें पता है, R1 यहां से आया, R2 निकाल लिया इस फॉर्मूले से। अब हमारे पास R2 है तो यहां स्नेल्स रूल लगा के हम ई निकाल लेंगे, ई आ जाएगा यहां से। इसके बाद यहां पुट कर देना, आंसर आ जाएगा, खेल खत्म, ठीक है। तो ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल्स आप इस फॉर्मूले पे कर सकते हो, ढेर सारे क्वेश्चन करना बेटा, ठीक है। चलो इन सब पे आप क्वेश्चन करना। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। आगे की कहानी कुछ ऐसी है कि जब डेविएशन को एक्सपेरिमेंटली बहुत बार देखा गया, अब ध्यान से देखना, ये आपने अपने स्कूल में प्रैक्टिकल में भी किया होगा, डेविएशन एंगल ऑफ प्रिज्म निकाला होगा, उसका एक ग्राफ बनता है बेटा, याद हो तो आपको बना देता हूं मैं ग्राफ। देखो ये हमारा एंगल आई, इंसिडेंस एंगल, इधर हमारा डेविएशन एंगल, ऐसा कुछ ग्राफ बनता है बेटा इसका।
इस पॉइंट को मिनिमम डेविएशन पॉइंट बोलते हैं। देखो ग्राफ समझाता हूं पहले हुआ क्या। हुआ क्या, डेविएशन एंगल की स्टडी अलग अलग इंसिडेंस एंगल पे की गई। 30 डिग्री पे कितना डेविएट हो रहा है, 32 पे कितना हो रहा है, 35 पे कितना हो रहा है, 38 पे कितना हो रहा है, 40 पे कितना हो रहा है, 45 पे कितना हो रहा है, 50, 60, अलग अलग एंगल्स पर, अलग अलग इंसिडेंस एंगल्स पर अलग अलग डेविएशन देखे गए। तो उससे ग्राफ मिला हमें। ये ग्राफ जो है एक्सपेरिमेंटली प्रूव्ड ग्राफ है, एक्सपेरिमेंटली अलग अलग इंसिडेंस एंगल पर डेविएशन निकाले गए, वहां से ग्राफ मिला है। तो जब ये एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो वहां जब एक चीज पता चली, देखो क्या पता चला, ये था हमारा रे आई थी, नॉर्मल बनाया था, ये एंगल आई था, यहां बेंड हुई, यहां बेंड हुई, यहां नॉर्मल बनाया, ये एंगल ई था। तो हो क्या रहा था, एक एंगल ऐसा आ रहा था, एक एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंस ऐसा मिल रहा था जिस पर डेविएशन मिनिमम था, यानी सबसे मिनिमम लाइट जो है वो डेविएट हुई थी। इस एंगल से कम अगर एंगल कर रहे थे तो भी डेविएशन बढ़ रहा था, और इस एंगल से अगर एंगल बढ़ा रहे थे तो भी डेविएशन बढ़ रहा था। ये वही पॉइंट है बेटा, देखो इससे इधर देखो, इस पॉइंट से इधर देखो, एंगल ऑफ इंसिडेंस कम हो रहा है लेकिन डेविएशन बढ़ रहा है। इस पॉइंट से इधर देखो, एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ा रहे हैं फिर भी एंगल ऑफ डेविएशन बढ़ रहा है। इस पॉइंट पर सिर्फ एक एंगल यानी एक इंसिडेंस एंगल का ऐसा पॉइंट हमें मिला था जहां लाइट सबसे मिनिमम डेविएट हुई थी। उससे कम पे भी डेविएशन बढ़ रहा था, उससे ज्यादा एंगल करने पे भी डेविएशन बढ़ रहा था, ठीक है। और इस एंगल पर जब डेल मिनिमम हो जाए, मिनिमम डेविएशन एंगल पर एक चीज देखी गई थी कि आई जो है वो ई के इक्वल था। इसका क्या मतलब है सर? अब देखो यहां से एक लाइट रे गई, सपोज मिनिमम डेविएशन हो रहा है, है ना, मिनिमम डेविएशन हुआ तो ये एंगल कुछ बन रहा होगा आई। अगर इधर से हम देख रहे थे ना, इधर से हम देख रहे थे, अगर इधर से लाइट रे आई और हम इधर से देखें, इधर से लाइट रे गई, इधर गई, हमने इधर से देखा, इस एंगल पर मिनिमम डेविएशन हो रहा था। लेकिन अगर हम इधर खड़े हों, इधर से लाइट रे आए तो इधर भी तो मिनिमम डेविएशन होना चाहिए। ये वही पॉइंट है भाई, इधर से मिनिमम डेविएशन 30 डिग्री हो रहा है तो इधर से भी मिनिमम डेविएशन 30 डिग्री होना चाहिए। जब यहां से 30 डिग्री एंगल दिया और मिनिमम डेविएशन हुआ तो यहां से भी 30 डिग्री एंगल देने पर ही मिनिमम डेविएशन होगा। तो इस कंडीशन में आई और ई बराबर हो जाते हैं। समझ आई बेटा बात? ये वही पॉइंट है।
ये पॉइंट आपने प्रैक्टिकल में भी निकाला होगा, नहीं भी किया हो तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने यहाँ बहुत अच्छे से आपको बता दिया है। भाई जब लाइट रे इधर से गई और इधर मिनिमम डेविएशन हुआ, तो इतना ही मिनिमम डेविएशन लाइट रे इधर से आए तो इधर भी तो होना चाहिए, एंगल ऑफ प्रिज्म तो यही रहेगा फिर भी। बात समझ आई? तो मिनिमम डेविएशन पर एंगल आई एंगल ई बराबर होते हैं, इस बात को बिल्कुल नोट पॉइंट में लिख लेना, याद रखना। एंगल आई और एंगल ई इंसिडेंस और एमरजेंट बराबर होते हैं। अब ये बराबर होते हैं तो R1 R2 obvious सी बात है बराबर होंगे। वो आप डायग्राम में देखा ही था पिछली बार जो हमने अभी प्रूफ किया था, डेल प्रूफ किया था ना, I plus E minus A, जिस डायग्राम से प्रूफ किया था उस डायग्राम को अच्छे से देखना। जब आई और ई बराबर होंगे तो R1 R2 भी बराबर होंगे, ठीक है। ये कब होगा, लेकिन ये कहानी सिर्फ जब डेविएशन मिनिमम हो रहा होगा उस पॉइंट पे ही होगी सिर्फ, ठीक है। उससे कम करोगे तो भी बढ़ेगा, उससे ज्यादा करोगे तो भी बढ़ेगा। बात समझ रहे हो? देखो इस पॉइंट को देखो, यहां जो डेविएशन एंगल है इन दोनों पॉइंट पे सेम है, लेकिन यहां इंसिडेंस एंगल दोनों पॉइंट पे अलग है, तो अलग अलग इंसिडेंस एंगल पर सेम डेविएशन हो सकता है, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां मिनिमम डेविएशन होगा, वहां angle of incidence angle of emergent दोनों क्या हो जाएंगे बेटा, बराबर हो जाएंगे। बात समझ आई? अब देखो जब हमने स्नेल्स लॉ लगाया था, sine I by sine R is equals to क्या था, mu two by mu one. Mu one तो खैर वन था ही, ये म्यू टू के इक्वल आ गया था, है ना, ऐसा ही कुछ था। तो यहां से लिखे mu two is equals to sine I by sine R. अगर मैं बोलूं मिनिमम डेविएशन हो रहा हो, अगर मिनिमम डेविएशन हो रहा हो, यहां देखो अगर ये डेल मिनिमम हो, मिनिमम डेविएशन हो रहा हो, तो ये आई और ई क्या हो जाएंगे, आई और ई तो इक्वल हो जाएंगे, तो डेल एम क्या आ जाएगा, I plus I minus A, ये क्या हो जाएगा, del M plus A is equals to 2i। भाई अगर डेविएशन मिनिमम हो रहा होगा, इस पॉइंट की बात कर रहा हूं, तो इस पॉइंट पर तो आई और ई बराबर होते हैं, तो मैंने दोनों को आई लिख लिया, ठीक है। ये ए इधर आके positive, I plus I 2i हो गया, यहां से आई की वैल्यू आ गई del M plus A by 2, कोई दिक्कत, ये आई की वैल्यू काम आएगी, यहां पुट करेंगे। ऐसी आर याद करो, ए क्या होता था, ए होता था R1 plus R2, जब आई और ई इक्वल होंगे तो R1 R2 भी इक्वल हो जाएंगे, R1 R2 equal हो जाएंगे तो इन दोनों को मैं आर कह दूं, A is equals to R plus R, तो ये आ गया 2R is equals to A, R की वैल्यू आ गई ए बाई 2।
याद रखना ये कहानी सिर्फ इस पॉइंट की कहानी बता रहा हूं मैं, मिनिमम डेविएशन की। जब डेविएशन मिनिमम होगा तभी ये कंडीशन होगी। मिनिमम डेविएशन पर देखो आई ए बन जाएगा del m plus a by 2 और आर बन जाएगा ए बाई 2, दोनों मैंने आपको प्रूफ करके बता दिए ये कहानी। आई और आर की वैल्यू यहां पुट कर दो, म्यू कितना आ गया sine del m plus a by 2 upon sine a by 2। ये कंडीशन होती है मिनिमम डेविएशन की, मिनिमम डेविएशन। समझ आई बेटा कहानी? चलो फटाफट से नोट कर लो, जादू हो चुका है। जादू जादू कुछ नहीं हुआ। ये जो पॉइंट था मिनिमम डेविएशन, इसके लिए हमने स्नेल्स लॉ लगाया। आई की वैल्यू यहां से लेके आए, आर की वैल्यू यहां से लेके आए, दोनों आर बराबर हो जाते हैं और आई ई के बराबर हो जाता है, तो आई और आर की वैल्यू यहां पुट कर दी, तो ये डेविएशन मिनिमम हो गया यहाँ, मिनिमम डेविएशन डेल एम। ठीक है बेटा, इस पर भी आप न्यूमेरिकल्स कर सकते हो, इस पर भी न्यूमेरिकल्स आते हैं। एक एग्जाम्पल बता दिया जाए, चलो एक एग्जाम्पल देखते हैं। <clears throat> देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज एक प्रिज्म है, ठीक है, एंगल ऑफ प्रिज्म दिया हुआ है 60 डिग्री, लाइट रे आई ऐसे बेंड हुई, ऐसे चली गई, नॉर्मल नॉर्मल, ये आई की वैल्यू, ये ई, ये होते हैं हमारे R1 R2, ऐसी कुछ कहानी थी, ठीक है। सपोज दिया हुआ है कि बाहर एयर है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 है, अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है। फॉर्मूला ये तो इसलिए तो बनाया है, निकालेंगे। लेकिन एंगल ऑफ प्रिज्म दिया हुआ है और कहा हुआ है इस प्रिज्म का मिनिमम डेविएशन जो है वो 30 डिग्री पे होता है, ऐसा कुछ कहा हुआ है, ठीक है। इस एंगल का मिनिमम डेविएशन जो आता है वो 30 डिग्री आता है, ऐसा कुछ कहा हुआ है। कुछ नहीं करना है, सारी वैल्यू उठा के यहां पुट करनी है। म्यू का फॉर्मूला हमारे पास है साइन डेल एम की value 30 plus angle of prism 60 by 2 upon sine 60 by 2, ये हो जाएगा आपका साइन 60 प्लस 30 90 बटे 2 साइन 45 अपॉन साइन 60 बाई 2 30। दोनों की वैल्यू आप अच्छे से जानते हैं, साइन 30 होता है, साइन 45 होता है 1/√2, साइन 30 होता है 1/2, 2 पर आ गया 2/√2 आ गई म्यू की वैल्यू। ये था बहुत आसान सा एग्जाम्पल, ठीक है बेटा। इसके अलावा इस पे और कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसके अलावा ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, क्या पता म्यू दिया हो और डेल एम पूछा हो, म्यू आपको दिया हो डेल एम पूछा हो। सपोज म्यू दिया हुआ कुछ भी 3/2 और डेल एम पूछा है, मिनिमम डेविएशन कितने एंगल पर होगा, इसे भी देख लेते हैं। देखो इसको रफ कर दें, छाप लिया हुआ है तो चलो इसको रफ कर देते हैं। यहां करते हैं एग्जाम्पल नंबर 2 अपना, ठीक है। देखो क्या होगा, mu is equals to formula क्या है, sine del m plus a by 2 upon sine a by 2, ठीक है। म्यू की वैल्यू 3/2 दी हुई है, साइन डेल एम निकालना है, plus 60/2 upon sine 60/2 sine 30 हो गया। साइन 30 की वैल्यू 1/2 होती है, डायरेक्ट रख देते हैं, इधर आएगा मल्टीप्लाई में, ठीक है, ये 1/2 इधर आ जाएगा डिवाइड में, इधर आके multiply, 3/2 multiply 1/2 is equals to sine del m plus 60/2, ऐसी कुछ कहानी होगी। ये हो जाएगा आपका 3/4, साइन इधर आके sine inverse is equals to del m plus 60/2, sine inverse 3/4, इसकी वैल्यू आप निकाल लेना, है ना, या तो वैल्यू आपको ऐसी आएगी बनके ऐसी आएगी जो आपको नोन होगी, या इसकी वैल्यू गूगल से देख लेना, या क्वेश्चन में गिवन होगी, या टेबल से देख लेना। मेरे ख्याल से जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है 49 डिग्री के आसपास होती है। Is equals to del m plus 60/2, 2 इधर जाएगा मल्टीप्लाई में, ये हो गया 98 is equals to del m plus 60, del m आ गया बेटा 98 माइनस 60 38 डिग्री, मिनिमम डेविएशन इसका होगा 38 डिग्री। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। ये एग्जाम्पल नंबर 1, ये एग्जाम्पल नंबर 2। I hope कि प्रिज्म आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। डेविएशन एंगल निकाला, प्रिज्म पढ़ा, प्रिज्म क्या होता है, डेल निकाला, I plus E minus A, उसके बाद मिनिमम डेविएशन देखा उसका, एक्सपेरिमेंटल ग्राफ मैंने आपको बताया जो ग्राफ बना हुआ था, एक दो एग्जाम्पल बताए, और भर भर के ढेर सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे, क्वेश्चंस मिल जाएंगे, उन सबको सॉल्व करना। ये पूरी वीडियो हमारी प्रिज्म के ऊपर थी, प्रिज्म हमने पूरा आपको इसमें समझा दिया, मिनिमम भी और वैसे भी डेविएशन उसका, और इन पे भर भर के न्यूमेरिकल्स करना। इतना ही रखते हैं वीडियो को, बाकी नेक्स्ट पार्ट में लेके आएंगे रिफ्रैक्शन थ्रू स्फेरिकल सरफेसेस से कुछ रिफ्रैक्शन करेंगे, लेंस मेकर फॉर्मूला वगैरह आएगा, लेंसेज पढ़ेंगे आगे, बहुत सारे टॉपिक्स अभी बचे हुए हैं। आज के लिए इतना ही। प्रिज्म पे क्वेश्चन करना बेटा, ठीक है, ऑल the best, पढ़ते रहिए, बढ़िया पढ़ते रहिए एकदम। Thank you.